आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है और आपको काफ़ी ज़्यादा इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी। तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी कंपनी से या किसी ऐप से लोन अप्लाई करते हो तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन जरूर रहता होगा कि ये ऐप जो आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं, या ये जो ऐप है फ्रॉड तो नहीं है, या मेरा डाटा लीक तो नहीं कर देगा। तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी ऐप को कैसे चेक कर सकते हो, ये आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं, इसको आरबीआई से लाइसेंस मिला है या नहीं। काफ़ी ज़्यादा मशक्कत करने का मुझे भी आरबीआई की वेबसाइट से इसकी पूरी लिस्ट मिल चुकी है जो एनबीएफसी कंपनी होती है। अभी आप जितने भी लोन ऐप देख रहे हो और इन्वेस्टमेंट के, वो सारे जो है एनबीएफसी कंपनी है, इनको आरबीआई से लाइसेंस लेना होता है। तो आपको मैं पूरी लिस्ट दे दूंगा, लिंक उसका नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कैसे आपको सर्च वगैरह करना है सब कुछ आज की इस वीडियो में। तो इस वाली वेबसाइट का जो लिंक है मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे मैंने एनबीएफसी की नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी की सभी की लिस्ट निकाल ली है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो list of NBFC registered with RBI, इकतीस जुलाई के बाद जो लिस्ट जारी हुई है जिसमें सारी कंपनी आई है, इकतीस जुलाई के बाद की ये लिस्ट है। तो आपको इस पर क्लिक करना है। अभी ये जो फाइल डाउनलोड होगी वो एक्सेल में डाउनलोड होगी, यानी कि आप अपने कंप्यूटर में देख सकते हो, मोबाइल में भी देख सकते हो, आप ठीक से देख नहीं पाओगे। तो मैंने क्या करा, इस वाली फाइल को उसमें कन्वर्ट कर लिया। जैसे कि ये फाइल यहाँ पे जो है डाउनलोड हो चुकी है, एनबीएफसी रजिस्टर विद आरबीआई। ये जो है ओपन नहीं होगी, यहाँ पे मैं ओपन करके आपको यहाँ दिखाऊंगा तो ये ओपन नहीं होगी। तो मैंने इसको जो है पीडीएफ में कन्वर्ट कर लिया है। और आप नीचे देखोगे तीसरे नंबर की list of company whose certificate of registration has been cancelled by RBI. एक अक्टूबर 2022 के बाद जो है जितनी भी कंपनियों के आरबीआई ने लाइसेंस कैंसिल किए हैं, जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट थे उनको कैंसिल कर दिया है, वो उनकी लिस्ट भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और पहले मैं आपको एनबीएफसी रजिस्टर्ड के साथ जो कंपनी है आरबीआई, दोस्तों जितनी भी एनबीएफसी कंपनी है आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड, जैसे कि मैंने उनका यहाँ पे पीडीएफ निकाल लिया है, मैं इसको ओपन करूंगा, आप इसको देख सकते हो। ये पूरा पीडीएफ है, जैसे कि 1120 पेज का ये वाला पूरा पीडीएफ है। इसमें आपको पूरी सभी कंपनी के नाम मिल जाएंगे। उनको आप कैसे सर्च करोगे, मैं पहले एक कंपनी का नाम दिखा देता हूं। जैसे कि प्ले स्टोर पे एक कंपनी रजिस्टर्ड है, home credit India finance private limited, तो ये इसी नाम से ये आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड है। ये एक एनबीएफसी कंपनी है। सर्च करने के लिए आपको इस पीडीएफ पे आना है। इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आपको यहाँ पे सिर्फ सिंपली क्या करना है, सर्च कर लेना होम क्रेडिट। थोड़ा सा वेट लग सकता है क्योंकि इतना बड़े पीडीएफ में होम क्रेडिट को ढूंढना काफ़ी ज़्यादा मशक्कत का काम है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, वेट कर लेना। जैसे कि आप यहाँ देखोगे home credit India finance private limited, आपको इनके नीचे लाइसेंस भी मिल जाएंगे, लेकिन आपको समय लग जाएगा। जैसे कि Hero Fincorp limited, HCL corporation private limited, ये सभी एनबीएफसी कंपनियां जो कि लोन प्रोवाइड कराती हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे मैं बजाज फाइनेंस, आपने नाम तो सुना होगा, बजाज फाइनेंस की भी सर्च करके दिखा देता हूँ, बस थोड़ा सा समय लगेगा। बजाज आप यहाँ डालोगे तो सभी कंपनी आपके सामने आ जाएंगे। इससे क्या होगा, आप बिल्कुल ये हो जाओगे, निश्चित हो जाओगे कि मेरे साथ फ्रॉड हो नहीं सकता है, क्योंकि ये कंपनी सभी यहाँ पे रजिस्टर्ड है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो बजाज फाइनेंस लिमिटेड। यदि आप इस फाइल को जो है एक्सेल में ओपन करोगे तो आपको इनके सारे सामने जो है इनकी ईमेल आईडी मिल जाएंगी, जो इनकी रजिस्टर्ड है ऑफिशियल ईमेल आईडी, इनकी वेबसाइट, इनकी ऑफिस का पूरा एड्रेस। और पीडीएफ में आपको इसीलिए नहीं शो हो रहा है और फाइल पेज भी इसलिए ज़्यादा बन गए क्योंकि एक्सेल को ज़्यादा अच्छा होता है वॉच करने के लिए, देखने के लिए। आप यहाँ देख सकते हो बजाज फाइनेंस लिमिटेड और कितनी सारी कंपनियां इसके साथ रजिस्टर्ड है, 9516। अब मैं आपको एक और कंपनी दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे मोबीक्विक ऐप को ओपन किया, यहाँ पे लोन, एक लोन हमको जो है जनरेटेड है, हमने बस उस लोन को लिया नहीं है। तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ लोन प्रोवाइड वाली कंपनी कौन सी है, Fullerton India credit limited company. आपने इसका नाम कभी नहीं सुना होगा और आपको ये जो है फ्रॉड भी लगेगी, लेकिन फ्रॉड नहीं है जब ये ऐप लोन दे सकती है। और मैं अभी एक और चीज़ दिखाऊंगा और आप इस पीडीएफ में आओगे, आपको यहाँ पे बस सर्च करना फुलरटन, जैसे कि Fullerton India credit company limited, जो नाम आपको वहां पे था वही नेम यहाँ पे है। ये कंपनी कोई भी फ्रॉड नहीं है, इसकी वेबसाइट भी मिल जाएगी आपको। और आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप कैसे किसी ऐप का पूरा रिसर्च कर सकते हो लोन लेने से पहले कि ये ऐप फ्रॉड तो नहीं है। ये तो सिर्फ आरबीआई की बात हो रही है। यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे एक और कंपनी सर्च करके दिखा देता हूँ, लैंडिंग कार्ड। थोड़ा सा समय लग सकता है, जैसे कि लैंडिंग कार्ट फाइनेंस लिमिटेड, आप इसकी जो है इस टाइम एड भी काफी ज्यादा देख रहे होंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे एक चीज और देख सकते हो, जो पेटीएम पे पोस्ट पेड मिल रहा है, यानी कि जो कंपनी पैसे दे रही है पेटीएम पे, पेटीएम वाले आपको पैसे नहीं देते हैं, वो फुलरटन इंडिया क्रेडिट कंपनी का इनके साथ टाई अप है, तो वो कंपनी पैसे देती है यहाँ पे। जैसे कि ऑफिस का पूरा एड्रेस आपको मिल जाएगा, फुलरटन इंडिया क्रेडिट कंपनी, जैसे कि मैंने आपको वहाँ पे दिखाया था अभी कि वो जो है रजिस्टर्ड है। आगे आने वाली वीडियो पे मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, इससे लोन कैसे लिया जाता है। आप यहाँ पे निश्चित हो जाओगे कि मैं जो बता रहा हूँ वो काफ़ी ज़्यादा सख्त है, यानी कि कोई भी आपके साथ फ्रॉड नहीं होने वाला है। मैंने अभी आपको जैसे लैंडिंग कार्ड के बारे में बताया तो वो कंपनी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, और मैंने आपको जो है फुलरटन इंडिया के बारे में बताया तो फिर सभी आपको जो है गूगल पे मिल जाएंगे। मैं सभी के आपको डीएसए एजेंट वगैरह सब कुछ बनना आगे सिखाने वाला हूँ, वीडियो में आपको बने रहना है। जैसे कि फुलरटन इंडिया कंपनी एक सख्त कंपनी है, फ्रॉड नहीं है। पेटीएम पे जगह जगह पे ये लोन प्रोवाइड करा रही हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपका पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा कि ये कंपनी चेक करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, ये जो आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं। चेक करने के बाद आप ये निश्चित हो जाते हो कि मेरा पैसा जो डूबेगा नहीं, मेरा डाटा लीक नहीं होगा। सभी चीज़ें आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हो। PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप चाहो तो आप खुद से भी उसको डाउनलोड कर सकते हो। एक्सेल को फिर आपको PDF में कन्वर्ट करना होगा, वो आपके हाथ में है यदि आपको मेरे ऊपर विश्वास नहीं होता। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो।